नमस्कार साथियों, मैं राहुल शर्मा Dishaa Academy के इस प्लेटफॉर्म पे आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। जैसा कि थंबनेल में देख के आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि यहाँ पर जो बात होने वाली है वो पटवारी परीक्षा से रिलेटेड बात होने वाली है। Madhya Pradesh Patwari के बारे में संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। छात्रों के कुछ सवाल होते हैं कि सर क्या CPCT अनिवार्य है? इस ये तो सबसे ज़्यादा है फेवरेट क्वेश्चन, अभी पटवारी से लेके ये सबसे ज़्यादा फेवरेट क्वेश्चन है 2017 से लेके अभी तक चर्चे में, ठीक है। अब बात करेंगे आयु सीमा कितनी है सर, सिलेबस क्या होता है सर, इसका क्वालिफिकेशन क्या मांगते हैं, इसमें क्या अन्य राज्य वाले भी एग्ज़ाम दे सकते हैं। ये जो मेरा पिछला वीडियो था उस वीडियो में एक बच्चे ने मुझसे ये क्वेश्चन पूछा था, और भी कई सारे क्वेश्चंस हैं, उन क्वेश्चंस के साथ ही इस वीडियो के बारे में हम चर्चा करते हैं। चलिए आगे बात करेंगे। आगे अब आपको यहाँ हम देखें तो भाई यहाँ पर मैं आप लोगों से ये बात करना चाहूँगा कि इसको ज़रा आप लोग ध्यान से देखें इस चीज़ को कि 2017 में जो पटवारी की वैकेंसीज थी, 2017 में आपने देखा होगा कि 9235 पदों पर पटवारी की वैकेंसीज निकली थी, जिसमें से दो सौ पंचानवे जो लोग थे वो लोग ऑलरेडी दूसरी पोस्ट पर ज्वाइन कर सक चुके हैं, दूसरी जगह उन्होंने ज्वाइन कर लिया। और जो चौ और अभी का अगर हम मामला देखें तो 2021 तक की मैं बात बता रहा हूँ, 2021 अभी 22 की डिटेल कुछ अलग होगी, वो उसके साथ भी मैं बहुत जल्द आप लोगों के समक्ष आ जाऊँगा। तो 2021 में आप देखें कि 400 पदों की और आवश्यकता है, ऐसा लग रहा है आयोग को, मतलब जो है वहाँ पर काम कर रहे हैं जो लोग, उनको ये समझ में आ रहा है कि कम से कम 400 लोगों को और यहाँ पर भर्ती करानी चाहिए। अब वहाँ पर एक बात और क्या हो गई है, बात एक बार ये और हो गई है कि यहाँ अगर आप देखें तो 800 लोगों को, जो 800 वेटिंग में जो लोग थे ना, आपको मालूम है कि व्यापम में क्या होता है, व्यापम में वेटिंग भी लगती है, है ना, सिलेक्शन तो आपका हो गया लेकिन वेटिंग भी लगती है। तो 800 लोगों की जिनकी वेटिंग चल रही थी उनको कुछ नहीं मिलने वाला है यहाँ पर। अब ये क्यों नहीं मिलने वाला, तो यहाँ पर जो भाई साहब हमारे आयुक्त थे राजस्व विभाग के, जिनका नाम है ज्ञानेश्वर वी पाटिल, ये क्वेश्चन आ जाए तो लगा देना, उन्होंने कहा है कि बच्चे लोगों को नौकरी देंगे तो छात्र आपत्ति लगाएंगे, उनका ऐसा स्टेटमेंट था। इसलिए जो 800 लोग जिनकी वेटिंग थी उनको मिलने वाला है बाबा जी का ठुल्लू। चलो बात आगे करेंगे। तो इससे रिलेटेड अगर मैं आप लोगों से आगे बात करूं तो भाई यहाँ पर आप देखेंगे कि प्रदेश के करीब तेईस हज़ार गाँव में, यहाँ पर अब आप लोग ध्यान से इस बात को देखिएगा कि प्रदेश के करीब तेईस हज़ार ग्राम पंचायतों में उन्नीस हज़ार पटवारी युक्त हैं। मतलब ग्राम पंचायतें कितनी हैं, तेईस हज़ार, लेकिन वहाँ पर पटिया पटवारी कितने लगे हुए हैं, उन्नीस हज़ार लगे हुए हैं, तो मतलब चार हज़ार तो यहाँ पर भी कम है। अब उन्नीस हज़ार पटवारी युक्त, युक्त हैं। वहीं शहरी क्षेत्रों की कई प्रकार के काम पटवारी को ही, पटवारियों के ही भरोसे छोड़ रखे। कुल मिलाकर प्रदेश में अभी करीब पाँच हज़ार पटवारियों की जो है ज़रूरत है। 2017 की परीक्षा के बावजूद प्रदेश में पटवारियों के स्वीकृत पदों में करीब 1145 पद अभी भी रिक्त हैं। मतलब 800 वेटिंग वालों को तो भूल ही जाओ आप, दो सौ पंचानवे लोगों ने अलग जगह ज्वाइन कर लिया था, लेकिन अपार्ट फ्रॉम that 1145 पद अभी भी युक्त हैं। तो अगर मैं ये बात आप लोगों से करूं यहाँ पर सीधे शब्दों में कि आप भाई एक बात को नोटिस यहाँ ये करें कि 500 ये हो गए और 1145 ये हो गए, मतलब 6145, तो कम से कम इतने पोस्ट पे तो दोबारा वैकेंसी निकलेगी। लेकिन अगर मैं आप मेरी माने तो मेरे हिसाब से जैसे पिछली बार 9235 पदों पर वैकेंसी निकली थी, इस बार भी करीब साढ़े नौ हज़ार पदों पर वैकेंसी निकलेगी, ये बात आप मान के चलिए। और नहीं भी निकली तो इतने पदों पर तो निकलनी ही है, ठीक है। तो जब 9 लाख पदों के लिए, 9000 पदों के लिए 19 लाख लोगों ने फॉर्म भरा था, ठीक है, जस्ट डबल मान लो ना आप, जस्ट डबल मान लो आप, 19 मान लो, तो यहाँ पर भी इसको बासठ सौ मान लो, तो यहाँ पर भी आपके 20 गुना लोगों ने, तो यहाँ पर भी आपके अगर इकसठ सौ लोग हैं तो आप ये मान के चलिए कि भाई कम से कम यहाँ पर 12 से 13 लाख लोग फॉर्म भरेंगे। तो आपकी जो तैयारी है आपको उस हिसाब से रखनी है। अब हम चलते हैं आप लोगों के जो सवाल थे उन सवालों की मैं बात अब आप लोगों से करता हूँ। चलो, तो आपका सवाल था क्या अन्य राज्य के व्यक्ति पटवारी का वैकेंसी भर सकते हैं? तो नहीं, बिल्कुल नहीं भर सकते। आप फॉर्म देख लीजिए, फॉर्म में क्लियर लिखा होता है कि सिर्फ मध्य प्रदेश के लोग ही पटवारी का फॉर्म भरेंगे। Madhya Pradesh Patwari का जो फॉर्म है वो मध्य प्रदेश के लोग ही भर सकते हैं। अब अगर हम बात करें कि योग्यता, तो इसमें योग्यता क्या है? तो भाई योग्यता में जैसे जो दूसरे एग्जाम्स में योग्यता मांगते हैं, इसमें भी मांगा है कोई भी ऑथराइज यूनिवर्सिटी से आप ग्रेजुएट होने चाहिए, बस इसमें ये बोला हुआ है। होम सिटी मिलेगी क्या? जैसे आप सिलेक्ट हो जाते हैं, आपने पटवारी में टॉप भी कर दिया, तो जैसे मैं भोपाल का हूँ तो क्या मुझे भोपाल मिलेगा उस कंडीशन में? तो भाई इसका आंसर है नो, भोपाल आपको नहीं मिलेगा। एक्चुअल में क्या होता है, यहाँ पर जो आप लोगों को जो ज़िले मिलते हैं या उप ज़िले जो मिलते हैं आप लोगों को, तहसीलें जो मिलती हैं, उसमें ऐसा होता है कि कहाँ कहाँ पर पद खाली हैं। जहाँ जहाँ पर भी पद खाली रहेंगे वहाँ पर क्या करे करा जाएगा, वहाँ पर आप लोगों की पोस्टिंग होगी। अब जैसे कोई इंदौर का है, अब इंदौर के आसपास के क्षेत्रों में जगह ही नहीं है तो भाई वहाँ पर नहीं मिल पाएगा उसको, ठीक है। आयु सीमा की अगर हम बात करें तो भाई 18 से लेके 40 साल तक के लोग ये फॉर्म भर सकते हैं। ये मैं बात कर रहा हूँ अनरिजर्व्ड मतलब जनरल कैटेगरी की। S T, S C, O B C को इसमें छूट होती है। वो क्या छूट है वो आप लोग एस सी एस टी वाले जानते होंगे, शायद कुछ 45 ईयर्स का सीन होगा, ऐसा ही रहता है हमेशा, क्योंकि हर वैकेंसी में ही यही है, ठीक है। अब हम अगर बात करें आपसे कि फॉर्म, तो भाई अनरिजर्व्ड कैटेगरी वालों के लिए ये जो फॉर्म है इसका शुल्क है पाँच सौ रुपये। एस टी, एस सी और आपके ओबीसी वाले जो हमारे भाई बहन हैं उन लोगों को ये फॉर्म ढाई सौ रुपये में मिलेगा, ठीक है। अब अगली बात मैं आप लोगों से करूं, फॉर्म तक पहुंच गए, प्रश्न कितने पूछे जाते हैं, कितने अंकों का पेपर होता है। तो भाई प्रश्न यहाँ पूछे जाते हैं सौ, 100 अंक का ही आपका होगा पेपर और इसमें नेगेटिव मार्किंग, जैसे ये क्वेश्चन है ना, नेगेटिव मार्किंग होगी कि नहीं, तो इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। ठीक है, आपको सारे सवाल मैंने बता दिए। अभी जो सबसे पसंदीदा जो आपका सवाल है, क्या CPCT, इसका जवाब मैं दूंगा वीडियो के एंड में। ठीक है, अभी मैंने बता दिए 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 100 आपके आंसर रहेंगे इसमें और इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती। अब मैं आगे बात करूं अगर आपसे, तो आगे और भी क्वेश्चन है, कितने नंबर का पेपर होता है मैंने बता दिया। अब इसका सिलेबस क्या है, सिलेबस क्या रहेगा, तो सिलेबस में आपके 5 विषय हैं। कौन कौन से? सामान्य ज्ञान का पेपर आपका होगा, मतलब सामान्य ज्ञान एक सब्जेक्ट रहेगा आपका। सामान्य गणित एवं अभिरुचि, इसमें थोड़ा रीजनिंग का भी पार्ट आ जाता है। सामान्य हिंदी आपकी रहेगी, ग्रामीण अर्थव्यवस्था एवं पंचायती राज रहेगा और कंप्यूटर रहेगा। तो ये 5 विषय रहेंगे और इन 5 विषय के लिए आपको कौन सी बुक्स पढ़नी चाहिए, उन बुक्स का वीडियो मैं बहुत अच्छा वीडियो एक बना चुका हूँ, जो बेस्ट बुक्स हैं उनके बारे में, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, इस वीडियो के बाद उसको देख लेना आप लोग। ठीक है, अब यहाँ पर हम बात करें कि कब तक आ सकता है नोटिफिकेशन, तो नोटिफिकेशन है वो जो ज़्यादा दूर नहीं है, ये या तो अप्रैल के लास्ट में या मई के फर्स्ट वीक में, ठीक है, ऐसी संभावनाएं बन रही हैं कि अभी ये आ सकता है। तो आप लोग अपनी तैयारी उस हिसाब से रखिएगा। बात अगर मैं करूं आगे आप लोगों से कि तैयारी आप बेहतर कैसे कर सकते हैं, तो उसके लिए एक ऐप है जिसका नाम है परीक्षा ऐप। जब आप परीक्षा ऐप ओपन करेंगे और आप यहाँ टेस्ट वाले सेगमेंट में जाएंगे तो काफ़ी सारे टेस्ट आपके सामने आ जाएंगे। लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं Madhya Pradesh Patwari की आपसे, तो जब आप Madhya Pradesh Patwari पे यहाँ शो पे टैप करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसी विंडो ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर आपको एक फ्री डेमो टेस्ट मिलेगा। फ्री डेमो टेस्ट पे जब आप क्लिक करेंगे तो आप ये पाएंगे कि वहाँ पर जैसे हमारा पेपर होता है सेम वैसे ही 120 मिनट आपको मिलेंगे, 100 क्वेश्चन और 100 मार्क्स का क्वेश्चन आपका पेपर रहेगा। पूरे 5 के 5 सब्जेक्ट हैं, जनरल नॉलेज, मैथमेटिक्स, हिंदी, पंचायती राज और ग्रामीण अर्थव्यवस्था और कंप्यूटर। ठीक है, सेम वैसा का वैसा ही आप लोगों को पूरा का पूरा सिनेरियो यहाँ पर रहने वाला है। अब आपको अगर ये टेस्ट सीरीज़ परचेस करनी है तो ये टेस्ट सीरीज़ है दो सौ निन्यानवे रुपये की। अब आप बोलेंगे सर दो सौ निन्यानवे रुपये में 15 टेस्ट, तो मतलब तीन सौ रुपये की ये टेस्ट सीरीज़ और 15 टेस्ट आप मुझे दे रहे हैं, तो ये तो हमें एक टेस्ट तो बीस रुपये का पड़ गया, तो ये तो हमें महंगा पड़ रहा है। तो मैं आपकी बात मान लेता हूँ, बिल्कुल भाई महंगा पड़ रहा होगा आप लोगों को। तो आप उसमें क्या कर सकते हैं, आप मेरा कोड DISHAA50 देख लीजिए, पूरा डबल ए लगा है, DISHAA50 आप यूज़ कीजिए। आप जैसे ही अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद क्या होगा, जो टेस्ट सीरीज़ आपको अभी दो सौ निन्यानवे रुपये की मिल रही थी वो आपको एक सौ उनचास।
रुपये की मिल जाएगी, मतलब डेढ़ सौ रुपये मान लो। तो एक टेस्ट अब आप लोगों को पड़ गया दस रुपये का, दस रुपये का टेस्ट पड़ गया, और वो ऐसा टेस्ट है जो बिल्कुल आपके एग्जाम में जैसा आने वाला बिल्कुल वैसा का वैसा ही है। दूसरी सबसे अच्छी चीज़ इसमें यह है कि ये हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम के लिए है। तीसरी अच्छी चीज़ इसमें यह है कि इसमें डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन है आपको सॉल्यूशंस का। आपको पंद्रह टेस्ट मिल रहे हैं यहाँ पर, इंग्लिश हिंदी दोनों मीडियम में मिल रहे हैं और डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ मिल रहे हैं। अब आप बताइए कि इसमें कहाँ से कहाँ तक बुराई है। अब हम आगे चलें तो अब आपके क्वेश्चन की हम बात करते हैं कि क्या सर इसमें CPCT अनिवार्य होगा, यस या नो। तो मैं आपको एक बात क्लियर तरीके से बता दूं कि इसमें CPCT अनिवार्य नहीं होगा। जैसे और क्यों नहीं होगा वो भी मैं अभी बताता हूं। कुछ ज्ञानी लोग यहाँ पर बहुत ज्ञान बांटते हैं, खैर मुझे उनसे मतलब नहीं रहता। देखो 2017 में उन्होंने क्या कहा था, CPCT अनिवार्य है, जिसने CPCT नहीं करा वो दो साल के अंदर अंदर वो CPCT अपना कर ले। अब यहाँ पर भी ऐसा ही होने वाला है। वो क्यों होने वाला है, देखो जब उन्होंने ऐसा नोटिफिकेशन दिया था तो 19 लाख लोगों ने फॉर्म भरा था। अब 19 लाख रुपए लोगों से उनका कितना रेवेन्यू जनरेट हुआ होगा आप इसका अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। और चाहे वो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन हो या गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हो, कोई भी व्यक्ति अपना नुकसान नहीं करेगा, अपने पैर पे कुल्हाड़ी कभी नहीं मारेगा। ये जो जितने भी आप लोगों के फॉर्म निकलते हैं ये इनडायरेक्टली और डायरेक्टली दोनों ही तरीके से ये जो है ये सरकार के भंडारण, जो सरकार का जो राजकोष होता है ना, उसमें इजाफा करते हैं, ठीक है, उसको बढ़ाते हैं। तो सरकार कभी नहीं चाहेगी कि उनका राजकोष कम हो। तो इसीलिए मैं आप लोगों को क्लियर बता रहा हूँ यहाँ पर एक बात कि भाई CPCT अनिवार्य नहीं होगा। सेम कंडीशन आएगी, आप लोगों को दो साल के भीतर CPCT करके देना पड़ेगा। अगर आपको लगता है कि मैं ये गलत बोल रहा हूँ, मैं किसी भी हिसाब से गलत बोल रहा हूँ, वीडियो को बिल्कुल डिसलाइक कर देना आप, और चैनल अगर सब्सक्राइब करके रखा है तो इसको आप अनसब्सक्राइब कर देना। लेकिन अगर आपको मेरी बात लग रही है कि नहीं मैं सही बोल रहा हूँ और मैं फैक्ट के साथ और एक आ, मतलब सही बात, प्रमाणित बात आपसे बोल रहा हूँ, तो भाई वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ऐसी डिटेल मिलती है मेरे वीडियो पे, फालतू की वीडियोस मैं बनाता ही नहीं हूँ, ठीक है। अब आप लोगों को करना क्या है, वीडियो अच्छी लगी है तो आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना है, और अभी वीडियो ख़त्म नहीं हुई है, है ना, सब्सक्राइब करना है। Dishaa Academy के चैनल को बिल्कुल आप सब्सक्राइब करें। हमारा जो आप लोगों को एक बात मैं बता दूं कि हमारा telegram चैनल है MPPSC वालों के लिए भी और MPPEB वालों के लिए भी है, तो दोनों चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। वहाँ पर डेली मैं 30 से 50 GS के क्वेश्चन डालता रहता हूँ।
जो आपके एमपी से रिलेटेड भी होते हैं और जीएस के क्वेश्चन भी होते हैं। तो उसको आप जाइए, उसको ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। और परीक्षा ऐप को डाउनलोड करना बिल्कुल भी मत भूलना है आप लोगों को। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक है। सिर्फ बात टेस्ट सीरीज़ की नहीं है, जब आप परीक्षा ऐप पे जाते हैं ना तो वहाँ पर डेली बेसिस पे फ्री में टेस्ट इतने सारे हैं ना कि आपको लगा लगा के टेस्ट मज़ा आ जाएगा। दूसरा क्या है कि वहाँ पर डेली फ्री वीडियोज़ भी चलते हैं, तो वो भी आप देख सकते हैं, ठीक है। और एक बार पटवारी वाला जो टेस्ट है ना, फ्री डेमो टेस्ट, उसको दे के ज़रूर देखना, फिर आपको लगे कि अच्छा है टेस्ट तो आप उसको बिल्कुल टेस्ट सीरीज़ को आप परचेज़ कीजिए, ठीक है दोस्तों। तो इसी के साथ दोस्तों मैं राहुल शर्मा आप लोगों से विदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत।